हेलो एवरीवन, मैं हूं तौसीफ़। दोस्तों, ये गाड़ी है अभी हमारे पास टाटा की सिग्ना और इस गाड़ी में फॉल्ट क्या है कि इसका किलोमीटर नहीं चल रहा है, ठीक है। तो हम इसका इग्निशन ऑन करके और एक टायरा में जैक लगा करके टायर को घुमा रहे हैं तो हमारा देख पा रहे होंगे कि किलोमीटर नहीं चल रहा है और हमारा चेक लैंप और एमआई लैंप कंटिन्यूस ब्लिंक है। तो देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स कि हमारा किलोमीटर एकदम से नहीं चल रहा है। तो चलिए अब देखते हैं इसमें क्या है और डायग्नोसिस करते हैं इसमें लैपटॉप लगा करके। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि अभी हम लैपटॉप के पास आ चुके हैं और फॉल्ट कोड पे हम क्लिक करते हैं और देखते हैं कि क्या कोड क्या आ रहा है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि wheel waist speed sensor vehicle speed, तो ये है जीरो दो सौ इकतालीस, ये इसका कोड है। और जब इस पर डबल क्लिक किए तो इस पर देख पा रहे होंगे कि इसका डायग्राम खुल करके आ चुका है और ये कैसे कैसे क्या है। हालांकि ये एकदम एक्चुअल डायग्राम नहीं होता है और आप इसको देख करके अगर काम करेंगे तो फिर आप फंस जाएंगे, काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। ये एक एक्चुअल डायग्राम नहीं है, इसका एक बताने का एक सिर्फ तरीका है। तो चलिए अब इसका हम सेंसर का वायरिंग को चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि इसके सेंसर में तीन वायर लगे हुए हैं, इसके कपलर में तीन वायर लगे हुए होते हैं, ठीक है। और तीन वायर में एक वायर देख पा रहे होंगे कि हमने एक वायर को ग्राउंड पे लगा दिया है। और सबसे पहले हम पॉजिटिव वायर पे देखेंगे कि क्या हमारा वोल्टेज आ रहा है वहाँ पे इग्निशन वाला। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं सबसे पहले इसका वोल्टेज को। अब जैसे ही हमने देख पा रहे होंगे कि हमने पॉजिटिव वाले वायर पे वोल्टेज चेक कर रहा हूँ तो देख पा रहे होंगे कि हमारा तेईस वोल्ट आ रहा है और तेईस वोल्ट आ रहा है, ठीक है। और सेकेंड स्टेप में हम दूसरे वाले वायर का वोल्टेज को चेक करने वाले हैं। तो देख पा रहे होंगे कि ये हमने सिग्नल के वायर में लगाया तो हमारा थ्री वोल्ट आ रहा है वोल्टेज, ठीक है। तो ये थ्री वोल्ट वोल्टेज आ रहा है तो हमारा ये सही है। तो अब हम चलते हैं ग्राउंड के वायर को चेक करेंगे। ग्राउंड के लिए हमको लगा देता हूँ पहले उसमें और इसको हम कंटिन्यूटी पर सेट करते हैं। जैसे ही हम कंटिन्यूटी पर सेट करेंगे तो ग्राउंड में क्या होगा कि इसका रेशियो बढ़ने लगेगा और अगर इसमें प्रॉपर ग्राउंड नहीं होगा तो ये रेशियो नहीं बढ़ेगा। तो देख पाया आपने कि हमारा वायरिंग का कनेक्शन एकदम प्रॉपर है, एकदम ओके है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं इसमें नया सेंसर लगाते हैं और एक तरीका आपको बताते हैं। तो पुराना सेंसर हम खोल करके निकाल लेते हैं और एक ऐसा तरीका बताएंगे जिससे आप आसानी से कम टाइम में आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लाते हैं नया सेंसर को और फिर देखते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि ये हमारे पास पुराना सेंसर है और पूरा रस्टी है, ठीक है, और ये ख़राब हो चुका है। और ये हमारे पास है एक नया सेंसर, और नया सेंसर इसका प्राइस भी आप देख पा रहे होंगे कि इसका प्राइस एक हज़ार दस रुपये है, ठीक है।
और चलिए अब इसको हम इस पे लगाते हैं और उस तरीका को देखते हैं कि कैसे हम किलोमीटर को चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए किलोमीटर को चेक करने के लिए हमारे पास एक स्पैनर होना चाहिए, ठीक है। ये स्पैनर, आप स्पैनर पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा टपारिया लिखा हुआ है। तो अब हम इसको, इसका काम दूसरे तरह से लेंगे, तिथ के तरह काम करेंगे और इसके ऊपर इसको हम आ, रस करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या हमारा किलोमीटर चल रहा है।
बंटी वीडियो ऑन करो।
अब जैसे ही मैंने किलोमीटर उस पर थोड़ा सा रस किया, थोड़ा सा घिसा, तो हमारा किलोमीटर देख पा रहे होंगे कि उठ रहा है, ठीक है।
हाँ करो ऑन। देखो मीटर हिल रहा है। हिल रहा है। अच्छा से वीडियो बना मीटर का।
तो ये तरीका ही आप अपनाइए, आपका काम बहुत जल्द हो जाएगा।
हिल रहा है ना?
और देख पा रहे होंगे कि हमारा किलोमीटर का जो सुई है वो हिलने लगी है। तो अब यहीं से हमको पता चल गया कि हमारा सेंसर ही ख़राब था। तो अब हमने दूसरा सेंसर इसमें डाल लिया है और डाल करके हम अब इसको अच्छे तरीके से फिट करके और फिर हम लगाते हैं इसमें इसके कपलर को। कपलर लगा करके दोस्तों इसके कपलर को लगाइए और थोड़ा ज़्यादा मत अमेठिए इसको, पूरा एकदम हल्का सा अंदर तक फंसा दीजिए, बस आपका काम हो जाएगा। और स्पैनर से पूरा टाइट नहीं करना है, बस हल्का सा इसके अंदर तक सटा देना है, आपका ये काम हो जाएगा। तो चलिए अब हम थोड़ा स्पैनर लगा करके इसको हम प्रॉपर तरीके से टाइट कर लेते हैं। टाइट करने के बाद फिर हम किलोमीटर को चला कर देखेंगे कि क्या हमारा काम हो गया या फिर नहीं हुआ। और आप कभी भी उसी तरीका को अपनाइएगा, उस पर रस करके देखिएगा, ठीक है। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है और हमारा जो टायर है वो अभी घूम घुमाने के लिए बोल दिया है और देख पा रहे होंगे कि ये हमारा टायरा है और इसको हम घुमाने के लिए बोल दिए हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे ये घूम रहा है आप देख पा रहे होंगे कि हमारा किलोमीटर ऊपर की तरफ उठ रहा है और टायर के नीचे में जो है जैक लगा हुआ है, जिसको एक टायर हमने उठा दिया है इसका, ठीक है, ताकि गाड़ी बार बार चलाना ना पड़े। तो देख पा रहे होंगे कि हमारा किलोमीटर प्रॉपर तरीके से उठ चुका है और हमारा काम भी प्रॉपर तरीके से हो गया है। और ये सबसे पहले हम फॉल्ट आप दिखा दें तो टोटल फॉल्ट इनएक्टिव फॉर्म में है। अब हम टोटल को रीसेट कर देते हैं और रीसेट करेंगे और फिर गाड़ी को रिलीज कर देंगे यहाँ से। तो यही था फ्रेंड्स कि यही है एक सटीक तरीका इसका फॉल्ट को ढूंढने का। तो मेरा वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। और अगर पसंद नहीं आए तो चैनल को डिसलाइक कीजिए। और यही था आज की वीडियो में। और वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। और ये है हमारा टैब लैपटॉप, ठीक है। तो ये लैपटॉप है इंस्पेरन, बहुत अच्छा लैपटॉप है ये और बहुत ही फास्ट है, ठीक है। तो यही था फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। और अगली वीडियो में मैं आपको मीटर से रिलेटेड ही फॉल्ट को दिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।